हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा और इस वीडियो के अंदर मैं आपको क्लोज पोजीशन के बारे में बताऊंगा। तो पहले से हमने बीटा सेंटेक्स का पेज ओपन कर रखा है, आप ऊपर देख सकते हैं। मैं फायर्स पे डबल क्लिक कर देता हूँ। ये हमारा सेंटेक्स पेज है, यहाँ पर हम सेंटेक्स जनरेट करते हैं। तो अभी हम जो इस वीडियो में बात करेंगे क्लोज पोजीशन के बारे में बात करेंगे। काफ़ी लोग पूछते हैं रेगुलर एग्जिट क्या है, तो मैं पहले क्लियर कर दूं, अगर कोई भी रेगुलर ऑर्डर में आपकी पोजीशन होती है उसे एग्जिट करने के लिए रेगुलर एग्जिट का यूज़ करा जाता है। और वैसे ही कैंसिल के अंदर जो ये कैंसिल एग्जिट पोजीशन है ये क्या है इसके बारे में भी बता देता हूँ। ये कैंसिल एग्जिट जो है ये एग्जिट पोजीशन जो आपकी पोजीशन होती है उसको क्लोज करने में भी आपकी हेल्प करता है, या जो आपकी बिड होती है उसे कैंसिल करने में भी आपकी हेल्प करता है। तो ध्यान से सुनिएगा, कवर ऑर्डर और ब्रैकेट ऑर्डर की पोजीशन को एग्जिट करने के लिए कैंसिल ऑर्डर लगाया जाता है, plus regular order, cover order और ब्रैकेट ऑर्डर की बिड लगी हुई हो उसे कैंसिल करने के लिए, क्लोज करने के लिए भी लगाया जाता है, मैंने बताया कवर और ब्रैकेट में, और कैंसिल करने के लिए भी कैन, इस कैंसिल एंड एग्जिट पोजीशन का यूज करा जाता है। तो अभी हम इसे छोड़ते हैं, हम रेगुलर एग्जिट पे आते हैं। हम इधर गए, यहाँ पर सिंबल ऑप्शनल है। अगर मैं इसे डायरेक्ट जनरेट कर दूंगा इस तरीके से तो जितने भी सिंबल मेरी फायर्स के अंदर लगे हुए होंगे सारी पोजीशन क्लोज हो जाएगी, जितनी भी पोजीशन होगी। जैसे कि अभी एक पोजीशन है और ऐसे अगर अगर पंद्रह बीस पोजीशन होती तो सारी की सारी क्लोज हो जाती। बट मुझे किसी पर्टिकुलर चीज़ को टारगेट करना है तो मुझे उस सिंबल का नाम डालना पड़ेगा। जैसे मैं डाल देता हूँ आईओसी, कि मैं आईओसी को ही क्लोज करना चाहता हूँ क्योंकि मेरी आईओसी में पोजीशन है, एक्सचेंज सेलेक्ट करना पड़ेगा, तो एक्सचेंज एनएससी के अंदर आ जाता है। और प्रोडक्ट टाइप ऑप्शनल है कि आप इंट्राडे का क्लोज करना चाहते हो या सीएनसी का या मार्जिन का, ये ऑप्शनल है। अभी हम इसे छोड़ देते हैं, हम डायरेक्ट इसे जनरेट कर लेते हैं। तो हमें यहाँ पर एक कोड बन के आ गया। इससे क्या होगा कि ये आईओसी की जो भी पोजीशन है उसे क्लोज करेगा। अगर इधर दस सिंबल होते और पांच पोजीशन मेरी आईओसी की होती तो उसी को क्लोज करता। मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ, एक बार आपको दिखा देता हूँ। पोजीशन के अंदर मेरी आईओसी के अंदर एक पोजीशन है एक क्वांटिटी से। अब मैं ट्रेडिंग व्यू पे गया और यहाँ पर जाने के बाद मैंने एक हॉरिजॉन्टल लाइन ली और हॉरिजॉन्टल लाइन के अंदर मैंने ये टैग डाला, टैग लिखा, टैग आप कुछ भी टैग डाल सकते हो, ये कोड डाला और सेव कर दिया। आपको बस एक चीज का याद रखना, इधर वेबहुक यूआरएल मेरा पहले से डला हुआ है, आपका भी डला हुआ होना चाहिए। अगर आपको नहीं पता तो प्रीवियस वीडियो देख सकते हो। अब मैं इसे ट्रिगर कराऊंगा, जैसे ट्रिगर कराऊंगा यहाँ पर अलर्ट्स आएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ, एक सेकेंड, मैं इसमें प्ले साउंड भी लगा देता हूँ। हाँ जी, तो अब क्या होगा, जैसे मैं इसे ट्रिगर कराऊंगा यहाँ पर अलर्ट्स आएगा और ये मेरी पोजीशन क्लोज हो जाएगी। तो मैं आपके सामने ट्रिगर करने जा रहा हूँ इस चीज को। ये मैंने ट्रिगर करा जैसे मैं इसे ट्रिगर करूंगा आप देखना ये ट्रिगर हुआ और ये मेरी पोजीशन थी और ये ऑटोमेटिक क्लोज हो जाएगी, ये आपके सामने क्लोज हो गई। तो इस तरीके से मैंने टारगेट करा कि मेरी आईओसी की पोजीशन ही क्लोज हो। अब ओपन ऑर्डर पे आ जाते हैं। ओपन ऑर्डर में जैसे मैंने आपको बताया कैंसिल ऑर्डर क्या काम करता है, ये रेगुलर ऑर्डर को कैंसिल करने में काम करेगा क्योंकि हमारी बिड लगी हुई है। कवर ऑर्डर को कैंसिल करने में काम करेगा अगर बिड लगी हुई है। ब्रैकेट ऑर्डर को कैंसिल करने में काम करेगा अगर बिड लगी है। पर एग्जिट पोजीशन भी करेगा, खाली कवर कवर ऑर्डर और ब्रैकेट ऑर्डर की पोजीशन को एग्जिट करेगा। तो हम अभी क्या करते हैं, इस पर क्लिक कर देते हैं और हम नाम डाल देते हैं। अगर हम डायरेक्ट क्लिक कर देंगे तो सारी पोजीशन जितनी भी बिड लगी होगी कवर ऑर्डर, रेगुलर ऑर्डर और ब्रैकेट ऑर्डर में सबको क्लोज कर देगा। तो अभी हमारे पास पोजीशन तो नहीं है ज़्यादा, तो हम आईओसी टाइप करते हैं। यहाँ कैपिटल सेलेक्ट करना है, एनएससी सेलेक्ट कर लेना है और ये ऑप्शनल है, इसको यूज़ नहीं करना। हमने इसे कॉपी करा, कॉपी करने के बाद हम इधर गए और इधर जाने के बाद हम इसे टारगेट कराएंगे। तो जैसे हम इसे ट्रिगर कराएंगे वैसे हमारी जो ये कवर ऑर्डर में वर्किंग पोजीशन है, सॉरी रेगुलर ऑर्डर में वर्किंग पोजीशन है पेंडिंग, इसे हम पोजीशन नहीं है ये बिड है, तो जो बिड है वो कैंसिल हो जाएगी। तो मैं इसे ट्रिगर कराने जा रहा हूँ, आपके सामने मैंने ये ट्रिगर कराया। अगर आप देखोगे ट्रिगर हुआ और इधर जाएंगे तो ये कैंसिल हो जाएगी, तो ये आपके सामने कैंसिल हो गई। इस तरीके से रेगुलर एग्जिट और कैंसिल एग्जिट काम करता है। आई होप आप समझ गए होंगे। Thank you for watching this video and bye.